नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पीयूष, आप देखते THE QuestionHourBharat। ये वीडियो मिक्स्ड इंग्लिश और हिंदी में होगी क्योंकि इंग्लिश वाली रिपोर्ट में पढ़ के सुनाऊंगा, वैसे मैं वीडियोज़ हिंदी में ही बनाता हूँ और इंग्लिश वाली रिपोर्ट में इसलिए भी जानबूझ के पढ़ रहा हूँ, हर बार मैं रिपोर्ट पढ़ता नहीं हूँ, स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। पढ़ इसलिए रहा हूँ कि अगर किसी को साउथ में हो या फिर कोई एक्सट्रीम वेस्ट में, नॉर्थ में, यहाँ वहाँ किसी को अगर मेरी भाषा समझ में ना आ रही हो तो इंग्लिश वाला कंटेंट समझ सकता है और आगे शेयर कर सकता है। इस वीडियो को पूरा देखना, समझना और इसको प्रैक्टिस में लाना और उसके बाद या उससे पहले भी शेयर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप इससे कई ज़िंदगियां भविष्य में बचा सकते हैं। अभी का तो पता नहीं, और जो लोग डिसीजन लेने वाले हैं इस मुद्दे को लेके, शादी को लेके, वो लोग सोच सकते हैं कि क्या करना है, फैसला ले सकते हैं डाटा के हिसाब से, साइंटिफिक डाटा के हिसाब से, ना कि किसी बिलीव के हिसाब से। यहाँ मैं किसी पर्टिकुलर रिलीजन, फेथ, कम्युनिटी इसको टारगेट करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। जो बात है वो बात है, क्योंकि स्टैटिस्टिकली प्रूवन है, क्योंकि डाटा ऐसा कहता है। आज हम लोग डिस्कस करेंगे एक ऐसे मुद्दे को जो बहुत ही सीरियस कंसर्न की बात है, क्योंकि जैसे पॉपुलेशन ग्रोथ हो रही है और उसमें भी हेल्दी लोग पैदा नहीं होंगे तो वो और भी चिंता की बात है, क्योंकि हमारे यहाँ रिसोर्स तो ऑलरेडी कम है, पॉपुलेशन की ग्रोथ तो ऑलरेडी इशू की बात है ही, लेकिन उसमें भी डिसेबल्ड लोग पैदा होंगे और बिल्कुल पैदा होते ही उनको समस्याएं हो जाएंगी तो और भी दिक्कत की बात है। तो आज एक ऐसी प्रैक्टिस के बारे में हम लोग बात करेंगे जो एक कम्युनिटी को बहुत समय से पता है कि ये प्रैक्टिस नहीं होनी चाहिए, इस प्रैक्टिस से क्या-क्या नुकसान होते हैं और इसको फेथ से कहीं ना कहीं जोड़ के इस चीज़ को अलाउ नहीं किया गया और किन्हीं कारणों से उन लोगों ने एक दूसरे के फैमिली मेम्बर से शादी करना अलाउ नहीं किया और ये किया कि हम अपनी कम्युनिटी में करेंगे तो दूर से किसी और बहुत दूर एक गोत्र वाले, कास्ट वाले से कर लेंगे, लेकिन अपने फैमिली मेम्बर में थर्ड फोर्थ जनरेशन तक नहीं करेंगे, चाहे फादर की तरफ हो चाहे मदर की तरफ हो, नहीं करेंगे। ये हिंदुओं में होता है। मुस्लिम्स में क्या होता है कि अक्सर ये देखा जाता है कि वो अपने ही एकदम फर्स्ट कज़न्स या फिर चाचा के लड़के, मामा के लड़के, अपने ही भाई, स्टेप ब्रदर्स या कैसे भी, मतलब बिल्कुल क्लोज कज़न, ब्लड रिलेशंस, उनसे शादी कर ली जाते हैं। कल को भाई बहन है और परसों पता चल रहा है कि उनकी शादी फिक्स हो गई है। In the recent release report, the National Family Health Survey has reported Tamil Nadu and Karnataka top the tally for the most significant number of marriages among blood relatives in India. In Tamil Nadu, 28% of the women are married off to close relatives, including first cousins, uncles and brother-in-laws, followed by 27% in Karnataka. On the other hand, the national average is far lower at 11%. A breakup of marriage among close relatives is, uh, in Karnataka, uh, showed that 9.6% of the women were married to first cousins on the father's side and 13.9% were married to first cousins on the mother's side. However, the concerning factor is that several international and national studies, international and national studies have proved that marriages amongst blood relatives could double the risk of congenital disabilities among newborns. और कौन-कौन सी बीमारियां हैं डिटेल में उसके बारे में बताया।
उसका दूसरा हेडिंग पढ़िए, इसके, इसके पे ज़्यादा जोर दीजिए क्योंकि इस पोर्टल की ऐसी इमेज है कि सेकुलरिज्म के चक्कर में, मुस्लिम अपीजमेंट के चक्कर में मुसलमानों से ये लोग वो बातें भी छुपा जाते हैं, उनको उस तरीके से भी पॉइंट आउट नहीं करते हैं जो उनको बताई जाना बहुत ज़रूरी है ताकि वो उस चीज़ में सुधार कर सकें। फॉर एग्जाम्पल, एक अच्छा टीचर वही होता है जो बच्चे को उसकी गलती को पॉइंट आउट करे और कहे कि यहाँ यहाँ तुम कमज़ोर हो, ताकि बच्चा उसको सुधार सके और अपने नेचर में, कैरेक्टर में, हाव भाव में चेंज ला सके और एक अच्छा ह्यूमन बीइंग बन सके। आप इस हद तक अपीजमेंट मत करिए कि मुस्लिम को पता ही ना चले कि उसके बारे में बात हो रही है। यहाँ भी अगर इस article में बात की गई है तो इस्लामिक कंट्रीज़ कह दिया है। अब वो इस्लामिक कंट्रीज़ इसलिए नहीं है कि वो Islamic countries from the day one थे जब से धरती बनी है। वो इस्लामिक कंट्रीज़ इसलिए हैं क्योंकि वहाँ मुसलमान सबसे ज़्यादा रहते हैं, और इसका मतलब ये हुआ कि वो मुसलमानों का इशू है, वो इस्लामिक इशू है, इसलिए वो इस्लामिक कंट्रीज़ बार बार बोल रहा है। तो चिकनी चुपड़ी बातों से अच्छा है स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करते हैं। In countries like Pakistan and UAE where consanguineous marriages are an essential factor of the country's tradition, congenital disabilities among newborn are way higher. समझ रहे हो, इस्लामिक कंट्रीज़ में जिसमें इसने नाम लिया पाकिस्तान और यूएई का, यहाँ पे बहुत ज़्यादा रेट है क्योंकि वहाँ पे भाई जाहिर सी बात है इस्लामिक कंट्रीज़ हैं, इस्लाम के ऊपर चलेंगे, इस्लाम के रूल्स पे चलेंगे, शरिया पे चलेंगे। और इस्लाम में ये अलाउड है कि आप अपने फर्स्ट कज़न और सेकंड कज़न, ब्लड रिलेशन सब पे शादी कर सकते हैं। और इसके रिजल्ट से क्या-क्या हो सकता है आप देख लीजिए, क्या डिजास्टरस हो सकता है। For every thousand children born in the UAE, 75 suffer from birth defect. Deccan Herald reported that people who marry amongst their kith and kin are 13 times more likely, 13 times more likely to have babies with genetic disorders. इस लेवल तक की चीज़ें हो रही हैं। Moreover, several studies have also revealed that consanguineous marriages lead to the death of infants before, during और immediately after birth. पैदा होते वक्त, उससे पहले भी मर जाते हैं या उसके बाद भी मर जाते हैं, इस तरह के केसेस हैं। तो आप ऐसे मैरिजेस कर क्यों रहे हो कि आपके बाद जो बच्चा पैदा होने वाला उसकी जीवन या तो, आ, पैदा होने के बाद एकदम, आ, नर्क में जा रहा है, हेल में जा रहा है, इतना, इतना गंदा हो रहा है कि बीमारी लेके पैदा हो रहा है, या तो पैदा होने से पहले मर जा रहा है या पैदा होने के बाद मर जा रहा है। तो ऐसी शादी का कोई खास मतलब समझ में नहीं आ रहा मुझे। और इसके पीछे आपका भी कोई लॉजिकल तर्क है कि हाँ ये किस लिए अच्छा होता है, तो या फिर साइंटिफिक है या फिर बिल्कुल रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू कुछ है, तो आप कमेंट में बता सकते हैं कि क्यों आपको लगता है कि अच्छा है। और अगर आप लोगों ने ऐसे केसेस, अ, फेस किए हैं कि ये मेडिकल केसेस, तो आप कमेंट बताइए कि हाँ ये बात सही है, डाटा सही है, ताकि और भी लोगों की आंखें खुलें और ये वीडियो शेयर करें ताकि और लोग भविष्य में ऐसी गलतियाँ करने से बचें।
Increased risk of birth defect, अब ये पढ़िए। Blinding disorders, blood cancer, thalassemia and breathing disorders are amongst the most common disorders among children born out of the marriages with close relatives. अब मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है, आप बीमारियां पॉज करके एक बार फिर से पढ़ लीजिए, नहीं तो मुझे फिर से सुन लीजिए। अंधा भी हो सकता है, ब्लड कैंसर भी हो सकता है, थैलेसीमिया हो सकता है, सांस लेने में तकलीफ भी हो सकती है। ये सारी बीमारियां लेके पैदा होगा, ज़िंदगी भर ऐसा ही रहेगा। इतना डिसेबल्ड बच्चा अगर आप लाएंगे तो वो भी अगर उसको पता चल जाएगा साइंटिफिक कारण ये है तो वो भी आपको कोसेगा। तो ऐसा बच्चा पैदा करने से क्या फ़ायदा, ऐसी जनरेशन लाने से क्या फ़ायदा जो एक बीमारों की जनरेशन हो, जो एक लूले लंगड़े अंधे बहरे, ब्रीदिंग में प्रॉब्लम हो रही, मतलब उनका जीवन रहने ना रहना कोई वो नहीं। तो ऐसी रेस पैदा करने से क्या ही मतलब है, मुझे समझ में नहीं आ रहा। Several communities believe that marriages amongst the same families are a safer option since they face the minimal burden of looking for a bride and groom. More importantly, the family property remains undivided. आपको कहीं दूल्हा खोजने में दिक्कत हो रही तो अपने बेटी की शादी अपने बेटे से करा दो, मतलब सेंस है कोई उस बात का, थोड़ा ढूंढ लो, उनका फ्यूचर ख़राब करने से अच्छा थोड़ा ढूंढ लो। दूसरी चीज़ यहाँ लिखा है कि प्रॉपर्टी का डिवीजन नहीं होगा, उसका कोई बर्डन नहीं है। ज़िंदगियाँ बर्बाद हो रही हैं, आपको प्रॉपर्टी की पड़ी है। Sooner or later, science is likely to come out with a solution for communities which prefer consanguineous marriages which are highly prevalent in Islamic countries. अभी भी ये, ये नहीं कह रहे हैं कि मुसलमानों में होता है, इस्लामिक कंट्रीज़, INDIA में ही आपने शुरुआत में डाटा शो किया ना कि INDIA में ही हो रहा है, यानी इस्लामिक कंट्रीज़ तक लिमिटेड नहीं है, ये मुसलमानों की बात हो रही है। आप दस बार कह सकते हैं कि Islamic country, Islamic country, Islamic countries, फिर आप अपनी हिपोक्रेसी तोड़ देते हैं और शुरुआत में कह देते हैं कि INDIA के दो स्टेट्स में ये सबसे ज़्यादा हो रहा है। क्यों? साउथ में मुसलमान और क्रिश्चियन ज़्यादा बढ़ रहे हैं शायद, इसलिए। मैं अब HINDU मुस्लिम क्रिश्चियन इन सब में नहीं आ रहा, मैं रिलीजियस डिवाइड की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं ये इस आर्टिकल की हिपोक्रेसी दिखा रहा हूँ कि आपको सच नहीं बता रहा है कि ये मुसलमानों की समस्या है, ये इस्लामिक समस्या है, उनको डील करनी चाहिए, इसको खुल के बोलना चाहिए। दस बार इस्लामिक कंट्रीज बोल देगा, लेकिन एक बार ये नहीं बोलेगा कि ये मुसलमानों की प्रॉब्लम है, उनके में सबसे ज़्यादा होता है और उन्हें ये डील करना चाहिए। However, until then, there is a need to address the issue with adequate medical assistance and awareness. और अवेयरनेस ऐसे नहीं फैलाई जाती है, सच को सच बोल के फैलाई जाती है। और मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो को शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। अगर आप मुसलमान हैं, इसको आँख खोल के, दिमाग खोल के देखिए, दूर तक शेयर करिए, समझिए कि आप अपने भाई बहनों से शादी नहीं कर सकते, आपके होने वाली अगली जनरेशन अपाहिज पैदा होगी, ब्लाइंड पैदा होगी, सांस लेने में तकलीफ होगी, ब्लड कैंसर हो सकता है, तमाम डिजीजेज हो सकती हैं। क्योंकि बिलीफ सिस्टम से अगर आपका जीवन नरक बन रहा है तो उससे बचना ही ज़्यादा अच्छी बात है। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर करिएगा। मुसलमान हैं अगर आपने वीडियो देखी, कुछ भी समझ में आया हो, पॉजिटिव नेगेटिव, कोई रिमार्क, कुछ एडिशन, कुछ भी कमेंट करके बताइए मुझे, और इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।